आप सुन रहे हैं धरोहर जहां मैं आशुतोश राना सुना रहा हूँ आपको कहानी आलहा उदल की मेरे मिट्टी के धरोहर है मेरे पिता ने निश्चा ही तुम्हारे पिता के साथ अधर में युद्ध किया था लेकिन अब मैं तुम्हारे साथ हूँ अगले दिन सुबह तड़के महोबा की सेना ने मांडो गड़ दुर्पर आक्रमन की खवर सुनते ही बगेल राज जंबे ने अपने दोनों पुत्र राय करिंगा और सूरज को बला है। राय करिंगा और सूरज अपने समय के बड़े शूरवीर योधा माने जाते थे। बगेल राज जंबे ने युद्ध की बागडोर अपने पुत्रों के हाथ रसौते। हम आपको सपना पूरा करेंगे, हमें अशिर्वात दीजिए। इस युद्ध को हम अवश्च्य जीतेंगे। इधर महुवा के सेनापती आला ने पंच व्यूकी रचना के साथ युद्ध लड़ने का निरने लिया। अपने घोडे पर सवार होकर सबसे आगे चलने वाली सेना का संचालन स्वायम आला कर रहा था। उसी जगए उसी पेड़ पे हम तुम्हारी भी खोपनी टांग देंगे ये बकवास का वक्त नहीं है राय करिंगा तुम्हारे पिता ने अधर्म युद्ध करके मेरे पिता और चचा को मार डाला था तुम अगर अपने पिता का सर लाकर मुझे दोगे तो हम तुम्हारी जान बक्ष देंगे बात बात पे सरबर हो गई बात बात मैं बाढ़ी रार बात के ऊपर ठेवा हुई गए कमर खुली गई तलवा और फिर सेना एक दूसरे से बढ़ गई राय करिंगा आला की आँखों में धूल जोंकर आला की ओर बढ़ गया फिर उसने ऊधल पर बाला फेका बाला ऊधल के शरीक के पार हो जाता यदि ऊधल का गोड़ा बिंदुला समय पर अपनी चालना बदलता ऊधल के करीब से निकल के करिंगा का बाला धर्ती में धस गया इस गटना से राय कलिंगर आश्चर चकित रह गए उसने उदल पर तलवार से आकमी किया और उदल ये कहकर राय करिंग पर तूट पड़ा कि पहली बानी मैं बोलत नहीं दोजी मैं नहीं करते रार और तीजी बानी मैं छोड़त नहीं मौ मैं धूस नहीं तलवार और उदल के पहले वार में ही राय कलिंगर गायर हो गया और वो रणबूमी छोड़कर भाग गया इस गटना से उसकी सेना का मनोबल तूट गया और भगदर मच गये लेकिन तभी सूरेल ने मांडोगर की सेना की भागदोर अपने हाथों में लेई और आला को ललकार करका आला इतने सेनिकों की जान गवाने से कोई मतलब नहीं आओ हम दोनों द्वंद युद्ध करें और द्वंद युद्ध के फैसले से इस युद्ध का फैसला हो हरे जाओ अगर तुमसे मैं लड़ूंगा तो दुनिया के सारे वीर मुझे ये कहकर हसेंगे कि आला ने एक बच्चे को हरा दिया तुमारे लिए तो मेरा भाई उदल ही काफी है आला का आदेश पाते ही उदल सूरज के साथ द्वंद युद्ध करने के लिए तैयार हो गया दोनों की दलवारे निकल गई और वे दोनों एक दूसरे पर वार करते रहे ये लड़ाई शाम तक चली और सूरज ढलने के बाद आला ने दोनों को रोक दिया आला ने दोनों वीरियोध्धाओं को शावाशी दी और दोनों पक्ष की सेनाए अपने अपने शिवर में लौट गई आज का युद्ध तो बिना किसी निरणे के समाब्ध हो गया लेकिन अगले दिन की सुभह महोबा के लिए क्या मुसीबत लाई है राजकुमार करिंगा ने कौन सा पेंतरा खेला जानने के लिए सुनते रहिए धरोहर पर मद्ध प्रदेश की माटी से जुड़ी ये दिलचस्प कहानी मेरे यानि आशुतो शिराना के साथ सिर्फ 92.7 बिग एफम पर 92.7 बिग एफम पर आप सुन रहे हैं धरोहर और मैं आशुतो शिराना सुना रहा हूं कहानी आला उदल की सूरज की पहली किरन फूटते ही युद्ध फिर आरंभ हो गया राय करिंगा स्वस्थ हो चुका था उसने सेना की बागदोर फिर अपने हाथ में ले ली थी दोनों और की सेना यामने सामने थी तलवारे निकल गई और तुरी नात के साथ साथ युद्ध शुरूर हो गया काफी देर तक युद्ध चलता रहा खूं से भरी पूरी भूमी लाल हो गई थी के भुजा बहाद्द और फरकन लागे नाचन लगे मुच्छ के बार और कट कट मोटी गिरे खेत मैं उठ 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 रुंड करें तक रहा युद्ध चलता रहा पर विजय किसी की नहीं हुई युद्ध का रुख बदलने के लिए आला ने उदल को राई करिंगा की और अग्रसर होने के लिए कहा उदल को आता देख राई करिंगा भी चकित रह गया उसने अपनी तलवार खीट ली और उदल पर तूट पड़ा राय करिंगा उदल पर अपनी तलवार से एक के बाद एक लगातार वार करता जा रहा था और उदल उनके दिमाग में अपनी योजन आनुसार राय करिंगा को ठका देना चाह रहे थे और उदल अपने आपको बचाते रहे जैसे ही उदल को महसूस हुआ कर राय करिंगा थोड़ा सा धीमा पड़ा है और वैसे ही उदल ने लपक कर राय करिंगा के उपर ऐसा जोरदार पेया है कि राय करिंगा का सर धर से अलग हो गया राय करिंगा के मर जाने पर मान लोगड की सीना पलायन करने लगी सूरज धलने को था पर उस दिन के युद्ध का नर्नायक पल तो शाम के पहले ही गुजर चुका था उस दिन का युद्ध समाप्त हो गया उधर युद्ध की गतिविधियों से अंजान आला उदल से इर्शा करने वाला उनका मामा माहिल महोबा पहुच गया और उसने महोबा के रनिवास में पहुचकर ये खबर दी कि युद्ध में आला और उदल के सरों को काट कर फिक दिया गया है ये पावर मिलते ही देवलदे और मलाना रोपड़ी दुख से पूरा रनिवास विवलबो उठा चारों और मरगट कीसी खामोशी चागे कि तभी युद्ध का समाचार लेकर दूत राजमहल पहुचा और उसने राय करिंगा कर सर राजा परमाल के सामने ठाली में रख दिया ये देखते ही माहिल वहाँ से निकल भागा और उरई की ओड़ चल पड़ा उसका शणियंत्र एक बार फिर निरस्थ हो चुका था अगले दिन के युद्ध की शुरुवात मही मलखान के हाथ हो सूरज मारा गया और अब महोबा की सेना को रोकने वाला कोई नहीं था महोबा की सेना ने मांडो गड की गिले को गेर लिया कहते हैं कि ये खबर मिलते ही राजा जंबे भईभीत हो गया और उसने सहजो जोगिन को बुलाया सहजो जोगिन या सहजो योगनी एक ऐसी योगनी थी जो काली शक्तियों की उपासक थी जिसने तंत्र मंत्र द्वारा कई सिध्धियां प्राप्त कर रखी थी